हेलो गाइस, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल CodewithAnas पे। तो आज हमारी JavaScript tutorial से रिलेटेड 27 वीडियो है, जिसमें हम सीखेंगे JavaScript string method part two. इससे पिछली वीडियो में हमने स्ट्रिंग के कुछ मेथड्स को कवर किया था, तो आज इसके आगे के मेथड्स को हम कवर करेंगे। तो आज हमारा पार्ट टू है स्ट्रिंग से रिलेटेड। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो से देखी तो उसको भी आप देख सकते हैं, मैंने JavaScript के पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो आगे की कौन कौन से मेथड जिनको हम कवर करेंगे गाइस, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप गाइस देख सकते हैं जो फर्स्ट कॉलम में हम कंप्लीट कर चुके हैं, आज हम करेंगे अपना सेकंड कॉलम। तो सेकंड कॉलम में हमारे कुछ मेथड्स हैं, जैसे इंक्लूड, सर्च, मैच, इस तरीके से काफ़ी सारे मेथड हैं, इनको हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो इन सबको प्रैक्टिकल करके समझेंगे। तो मैं भी आ जाता हूँ वी एस कोड की स्क्रीन के ऊपर, और वी एस कोड की स्क्रीन पर आते हैं गाइस, आप देख सकते हैं हमने यहाँ सिंपली एक स्ट्रिंग बना रखा है। तो जैसे ही मैं आता हूँ और इधर हम लगाएंगे, सबसे पहले एक वेरिएबल बनाएंगे, तो हम बनाएंगे वेर ए नाम से। Var a is equal to हम करेंगे guys S T R dot includes, includes करेंगे गाइस। तो इंक्लूड्स किस तरीके से काम करता है, इंक्लूड सिंपली इंक्लूड्स की मदद से हम वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं कि वो इसके अंदर मौजूद है या नहीं। तो जैसे अगर मैं फाइंड आउट करता हूँ गाइस हाउ आर, आप देख सकते हैं हमारे पास जो है दो आर मौजूद हैं। एक आर को हम यहाँ से भी डिलीट कर देंगे और इधर हम कर देंगे गाइस जैसे आर कर देंगे गाइस, कंट्रोल एस करेंगे। तो अभी इसको हमने क्या करना है, प्रिंट करवाना है और डॉक्यूमेंट डॉट राइट कर देंगे, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और इधर हम दे देंगे गाइस सिंपली ए और कंट्रोल एस करेंगे। तो आप देखेंगे गाइस हमारे पास जो वैल्यू है वो टू रिटर्न हो रही है कि आर जो है हमारे स्ट्रिंग के अंदर मौजूद है। तो इस तरीके से हम जो है किसी भी वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, किसी भी स्ट्रिंग को फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे इसके अंदर हम दे देंगे गाइस वाई, तो आप देख सकते हैं वाई भी मौजूद है। जैसे हम वाई देंगे कंट्रोल एस करेंगे तो देखिए अभी हमारे को वैल्यू टू रिटर्न हो रही है कि वाई भी मौजूद है। जैसे अगर हम जेड दे देंगे इस कंट्रोल एस करेंगे तो हमारे पास वैल्यू फॉल्स रिटर्न होगी, तो वो जेड जो इसके अंदर मौजूद नहीं है। तो इस तरीके से हम ईजिली इंक्लूड मेथड को यूज़ करके पता लगा सकते हैं क्या स्ट्रिंग के अंदर वो वर्ड मौजूद है जो हम फाइंड आउट कर रहे हैं। तो होप्स तो आपको ये मेथड समझ आएगा। तो अगले मेथड की बात करेंगे। अगला मेथड है हमारे पास सर्च। तो सर्च भी काफ़ी जो है ऑलमोस्ट इसकी तरह ही काम करता है, इंक्लूड की तरह भी फाइंड आउट करता है, लेकिन ये हमें इंडेक्स नंबर जो है शो करेगा। जैसे इधर हम आएंगे गाइस सर्च, और इधर मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ आएंगे और यहाँ गाइस हम सबसे पहले देंगे जैसे डब्ल्यू। अब डब्ल्यू कौन से इंडेक्स नंबर पे वो अगर हमें फाइंड आउट करना है तो मैं करता हूँ कंट्रोल एस। तो आप देखें डब्ल्यू हमें टू आ रहा है, इसका इंडेक्स नंबर टू आ रहा है, क्योंकि एच का जो इंडेक्स नंबर है वो ज़ीरो है, ओ का जो है वन है और डब्ल्यू का टू है। तो इस तरीके से हम किसी अल्फ़ाबेट को देखकर सर्च के अंदर पता लगा सकते हैं किसी भी अल्फ़ाबेट का इंडेक्स नंबर। अगर मैं कर देता हूँ गाइस एच, कंट्रोल एस करेंगे तो इसलिए इसका नंबर हमें ज़ीरो रिटर्न दे। तो काफ़ी ईजी है मेथड, होप तो आपको ये समझ भी आ रहे होंगे। तो इसको सर्च को यूज़ करके आप इंडेक्स नंबर को पता लगा सकते हैं। छोटी छोटी चीज़ें जो आपने माइंड में रखनी है कि कौन सा मेथड किस लिए काम करता है, मतलब ऑलमोस्ट सारे ही सेम ही होते हैं। तो होप्स तो आपको ये भी समझ आया होगा।
और अब बात करेंगे अपने अगले मेथड की, मैच मेथड की। तो गाइस मैच मेथड किस तरीके से काम करता है? तो मैच मेथड काम करता है गाइस ग्लोबली। जैसे हमारे पास ये एक स्ट्रिंग है तो स्ट्रिंग के अंदर जितने भी सेम वर्ड होंगे वो सबको फाइंड आउट करके हमें एक एरे बना के देगा उसका। प्रैक्टिकल कैसे समझाता हूँ ताकि इजीली समझो आपको। मैच, और इधर आप देख रहे हैं हमारे पास स्ट्रिंग के अंदर एक आर है तो इधर हम कर देंगे दो आर, और इसको हम डबल कोट को हटाएंगे तो इसको फाइंड आउट करने का इस तरीका है डबल स्लैश। डबल स्लैश देंगे और डबल स्लैश के अंदर हम दे देंगे आर। जैसे अगर हमें आर फाइंड आउट करना है कि कितने आर मौजूद है स्ट्रिंग के अंदर, और उसके बाद हमें लगाना है जी। जी का मतलब है गाइस यहाँ ग्लोबली, कि ग्लोबली फाइंड आउट करे जितने भी स्ट्रिंग के अंदर आर है उन सबको फाइंड आउट करे और उसका हमें एक एरे बना के दे दे। जैसे मैं गाइस कंट्रोल एस करूँगा तो आप देखेंगे हमारे पास दो आर आ गए, इसके एरे आ गए। तो इस तरीके से गाइस ये काम करता है। जैसे अगर मैं ओ दे दूँ उधर, आर को हटाएंगे गाइस हम, ओ भी हमारे पास दो मौजूद हैं, एक हाउ के अंदर और एक यू के अंदर। जैसे मैंने कंट्रोल एस करना है तो इसने हमें एक एरे बना दिया। तो इस तरीके से गाइस काम करता है मैच मेथड। काफ़ी ईजी है भी, होप सो आपको ये भी समझ आएगा। तो अगले मेथड की बात करते हैं गाइस। अगला मेथड है हमारे पास रिप्लेस। मैं दिखा देता हूँ आपको। हमारे पास इंक्लूड्स को हमने समझा गाइस, सर्च समझा, match, charAt, replace, trim and concat. तो सबसे पहले बात करेंगे गाइस केयर गेट की। हमारे पास केयर गेट है तो ये गाइस किस तरीके से फाइंड आउट करेगा, ये किस तरीके से काम करता है वो मैं आपको बताता हूँ गाइस। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, और नीचे हमें आ गया ऑप्शन इसका, और उसके बाद हमें क्या क्या करना है इधर सिंपली यहाँ हमने वर्ड देना है कोई सा भी। जैसे अगर मैं इधर कर देता हूँ गाइस डब्ल्यू और मैं करता हूँ कंट्रोल एस। जैसे गाइस अगर हमने वन दिया कंट्रोल एस करेंगे तो आप देखिए हमारे पास ओ आ रहा है। तो इस तरीके से हम इसको भी फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर कोई इंडेक्स नंबर हम देंगे तो वो उसका हमें अल्फ़ाबेट रिटर्न करेगा। तो आप देखें फोर जो इंडेक्स नंबर पे वो हमारे पास ए आ रहा है। तो इस तरीके से हम अल्फ़ाबेट देके इंडेक्स नंबर मालूम कर सकते हैं केयर एट को यूज़ करके। तो ऑलमोस्ट गाइस सारे जो मेथड है सेम ही है, आपने सिर्फ माइंड में रखना है, लेकिन काफ़ी यूज़फुल है। आने वाली वीडियोस में आप देखेंगे काफ़ी यूज़फुल होता है, काफ़ी मेथड है जो हमारी कोडिंग को, जो हमारे काम को जो आसान करते हैं और वक्त भी काफ़ी हमारा टाइम सेव करते हैं। तो भाई अगले मेथड की बात करेंगे। अगला मेथड है हमारे पास रिप्लेस फंक्शन। तो रिप्लेस मेथड गाइस किस तरीके से वर्क करता है। रिप्लेस आपने देखा होगा एम एस वर्ड के अंदर हम किसी वर्ड को रिप्लेस कर सकते हैं किसी दूसरे वर्ड से। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे इधर हम कर देंगे गाइस रिप्लेस। रिप्लेस के लिए गाइस हमें हमेशा दो पैरामीटर पास करने होते हैं। तो फर्स्ट जो हमें रिप्लेस करना है, जैसे गाइस अगर हमें करना है हाउ को रिप्लेस करने गाइस, जैसे इधर मैं देता हूँ हाउ और उसके बाद आपने बाहर आना है और एक कॉमा लगाना है। हाउ किससे रिप्लेस करना है तो इधर हम गाइस दे देंगे हु, हु से हमें रिप्लेस करना है। जैसे ही मैंने कंट्रोल एस करूँगा गाइस तो अभी आप देखेंगे हमारे पास हु आर यू जो है प्रिंट हो रहा है। तो इस तरीके से रिप्लेस से मेथड को यूज़ करके हम जो है किसी भी वर्ड को चेंज कर सकते हैं।